प्रदेश सरकार के दोरा 31 में से बजारों को 5 घंटे के लिए खोलने के निरने पर लोगों ने खुशी जाहिर की है हमिर्पुर में लोगों का मानना है कि 5 घंटे बजार खुला रहने से बजारों में भीड कम होगी और लोगों को भी बजार में आने के लिए अत्रिक समय मिल जाएगा हमिर्पुर में कुछ लोगों से जानी सरकार के इस निलने पर उनकी राय युवा नीलम का कहना है कि परदेश सरकार का बजारों को खोलने के लिए 5 घंटे का समय दी जाने से लोगों को सामान खरीदने के लिए सुबधा मिलेगी उन्होंने कहा कि सरकार को चाही कि अगर क्रोणा पॉजिटिव के मामले कम हो जाते हैं तो ज्यादा समय बजार कुले रह सकते हैं ये एक अच्छी पहल है नौ से दो दुकाने खुन जेजिए क्योंकि आम जो बेपारी है चोटा बेपारी है वो भी इसमें फिसरा आगा उनकी रोजी रोटी का जो है उस सरकार ने अच्छा निर्ने लिए ये स्थानी निवासी राजिंदर राजन ने सरकार के निर्ने का स्वागत किया है और उने ने कहा कि छोटे दुकान दरों की आयका साधन आजकल पूरी तरह बंद पड़ा हुआ है और दुकाने खोलने से अब उनके काम भी चल पड़ेंगे ये बहुत अच्छा निर्ने है सरकार का क्योंकि लोग बहुत परिशान है क्योंकि एक तो समान नहीं मिल रहा है लोग रहा सुर्फ तीन गंटे में नहीं होता है उनका काम पूरा और जो बाकी दुकान दार हैं उनकी रोजी रोटी का मसलब बना हुआ है वो भी अगर दु बिशाल का कहना है कि परदेश सरकार का दुकानों को खोलने का निर्णे सही है क्योंकि तीन घंटे के लिए हर कोई बजार में आता है जिससे भीड जादा बढ़ जाती है लेकिन अब समय बढ़ जाने से बजारां में भीड कम होगी यह बिल्कुल सही निर्णे है जिस तरह जिस रेशो में अब जैसे हिमाचल में केसिस की कमी आई है तो लगना चाहिए सरकार की बेपारी गतिविदियां भी बहुत जरूरी है तो ऐसा नहीं है और इसमें क्या होगी जो टाइम स्पैन बढ़ने से फाइदा होगी तो बजार म बढ़ने की उमीज है क्योंकि यह एक दूसरे के पूरक है कि मांगे जिए एकोनमी जब चलेगी आपकी तभी प्रदेश नया आर्थी गतिविदिया चलेगी तभी प्रदेश का विकास भी होगा तो इसलिए यह सरकार का अच्छा निरने है और जैसे जैसे करोना की किसी कम वही राकेश कुमार ने कहा कि दुकानों के खोलने के लिए पांच वज़े तक का समय होना चाहिए क्योंकि पिछले काफी समय से दुकाने बंद पड़ी हुई है वही राकेश कुमार ने प्रदेश सरकार के इस नए फैसले का भी स्वागत किया है पर चलो जादा नहीं होने से कुछ ने कुछ फाइदा है थोड़ा बहुत खाना पीना तो लोगों को चले गई रोजी बुटी तो आप सरकार के इस फैसले का क्या करते हैं इस फैसले का मैं अभी तो बीच मज़दार में यूं मैं कुछ ज्यादा नहीं बोल सकता अगर का हलात देखें तो अभी ज्यादा फाइद ने मेरे को लग रहा पांच में तक तो टाइम देना चाहिए था